दोस्तों, नवरात्री के दिनों में लौंग का छोटा सा प्रयोग आपकी किस्मत को बदल सकता है मातारानी को लौंग अत्परी है और लौंग एक ऐसी वस्तु है जिसका तांतिक क्रियाओं पूजा पाठ में और हमारे किचन में भी यूज होता है अगर नीमित रूप से मातारानी को लौंग अर्पित किये जाएं तो उसके फल निराले तो मिलते ही है लेकिन जब नवरात्री का मौसम आए तो आप विशेश प्रयोग कर सकते हैं तो जीवन में चमतकार हे तु आप खुद देख शकते हैं और मातारानी का इंतजार पुरे वर्स रहता है क्योंकि मातारानी वैसे ही आती है इस बार ये हाथी पर सबार होकर आ रही है लेकिन आपको उनके आने से जीवन में आनद तो भरता ही है साथी खोशिया भी जमर से 4 अक्टूबर तक चलेंगे 5 अक्टूबर को 14 होगा भीजे 10 में तो खुशियों से भर जाती है जब नौरात्री आती है नौरात्री में 9 दिनों तक मातारानी की विशेष पूजन अराधना की जाती है विशेष वस्तवें अरपित की जाती है विशेष भोग लगा पहले दिन मा सैल पोत्र की आराधना होती है। होती है और देवा शूर संग्राम में देवताओं का शेनपत बनाया गए था कार्थिके कुमार को वो उन्हीं की मा है छटे दिन मा का इत्याने की होती है और साथ में दिन मा कालराती भगवती का विक्राल रूप है आट में दिन मा महागवरी जिसको हम अश्टमी तित्री की दिन उनकी आराधना करते हैं अश्टमे के दिन कन्या को भोजन की लाते हैं और सिद्ध दात्री नौमे दिन उनकी आराधना की जाती है और फिर बिजय दस्मी मनाई जाती है दस्मी दिन लेकिन आज हम बात कर रहे हैं इस नवरात्री में लौंग के प्रयोग से कैसे आप अपने ग्रहों को बेहतर कर सकते हैं जीवन में तंत्रमंद्र की परहसानिया दुख नाज नजर दोस्ट से बस सके हर परहसानिय से बाहर निकल सकते हैं आपको बदा दे कि नव रूप देवी के नव ग्रहों को कंट्रोल करता है शूर चंद्रमा मंगल बुद्धग्रह शुक्र शनी राहु के तुकु शान्ती होती है ऐसे में चलिए अब हम जान लेते हैं कि लौंग का वो प्रयोग जिसको हम अगर कर लें इस नवरात्री के दर समाप्त हैं काल का नास करने वाली हैं रिद्धि सिध्धी को देने वाली हैं और काल का नास तो करती हैं साथी साथ सबसे पहले बात करें लौंग को लौंग का वो कौन सा प्रयोग जो आपकी जीवन के हर परिसानियों से कष्ट को समाप्त कर देता है एक बात याद रखे अगर आप चाहते कि पूरे जीवन में आपको कभी भी सत्रु बिरोधी आपका कुछ बिगार ना पाएं, तब ऐसे में एक छोटा सा काम कीजेगा, नौरात्री से आपको माता रानी को दो लोंग अरपित करना शुरू कर देजेगा, यानि कि आपको प्रथम शेल पुत्री मा प्रथम देन से ही आपको लोंग उन्हें अरपित कर दें, ना जादा करें तो दो लोंग साबूत लोंग ध्यान रखेगा, तूटी फूटी लोंग आप बिलकुल भी इस्तिमाल ना करें, आप साबूत लोंग यानि कि दो साबूत लोंग अरपित करें, जो बिलकुल तो ये उपाय अपने घर में ही कीजिए और अगले दिन उसे उठाकर पत पतनी दोनों जन खालें परिवार के सदस्यों को साथ बाढ़ कर खालें तो अगले अगर परिवार में ज्यादा सदस्य हैं तो ज्यादा आप चढ़ा दीजेगा और दो सदस्य हैं तो दो तीन है तो तीन चरहाईएगा पांच है तो पांच चरहाईएगा और अगले दिन वही प्रयोग पूरे साल आप यह नहीं करें यानि कि पूरे नवरात्रे के दिन करें तो पूरे साल यकीन मानिया सत्रों बिरोधी आपका कुछ भी नहीं बिगार पाएंगे और सही समय पर आ प्राप्ति की कामना है, शिग्र विबाह की कामना है, बहुत शारी कामना ही होती है, स्वास्त की कामना होती है, बहुत एक शुको की कामना ही होती है, तो उन कामनाओं की पूरती के लिए 27 लोंग का इस नौरात्री के किशी भी दिन प्रयोक कीजिए, आप 27 लोंग ले ले और आप बिल्कुल साबूत खुबसूरत बिरा टूटी फुटी लोग यानि कि देख लिजे इन दो 27 लोग को आप लाल धागे के सारे बांध कर माता रानी के सामने वहीं पर बांधना है और माला बना लेनी है नहीं माता रानी के सामने करेंगे तो ज्यादा चमतकार होगा और अ जल में इसे प्रवाहित कर दें और फिर दूसरी प्रकार से आप ये प्रयोग करें वैसे तो आप इच्छे महिने में आपकी मनुरत पोड़ी हो जाएगी और ना हो तो आप एनी एक ही नवरात्रे में करें विशेश लावह का बहुत इस्वफलदायक शावित होगा लोग क अद्बुद उपाय जो आपकी जीवन के सभी कृष्टों को निवारन करेगा माता रानी के सामने आप दीपक तो जलाते ही हैं नवरात्रे के दिनों में बहुत शारी लोग अखंड दीपक जलाते हैं तो माता रानी को प्रसंद करने के लिए और माता रानी के खृपा प्र सफलता की कामना हो रुपए पैसु के कामना हो तो कामना करें फिर आप माता के शणों के पास रख दें फिर इसे थोड़ी देर में उठा कर इस दो लोग को दीपक में डाल दें दीपक में डालने के बाद फिर अगर आप अखंड दीपक जला रहे हैं तो इसे दो तीन बातकार होगा कि आपके धर में रूपया पैसों कि कमी कभी महसूस नहीं होगी आपका खजाना आपका भंडा रूपय पैसों से भरा रहेगा दोस्तों अगर सत्र बिरोधी बहुत ज़्यादा परेशान करें या फिर आपको बार बार नजर लग जाती है क्योंकि ये दिन बह ठाकर फिर अपने सर से तीन बार उल्टे बार के और अपने दर्वाजे के मुख दर्वाजे के बाहर फेंक दें दोस्तों ऐसा चमतकार फिर देखे आपके घर से निगविटी दूर हो जाएगी जो भी आपके उपर बुरी बालाएं बुरी शक्तियां है वो दूर हो जाए और फिर इसे लाल कपड़ में रखकर आप इसे किसी चौराही पर चले जाए और एक एक करके आप चारो दिसाओं में आप चार लॉंग फिंगे और जो अंतिम में जितनी भी लॉंग बच जाए वो सत्रों का नाम लेकर आप उपर आश्मान के तरफ फिंग दें शत्र अध्भुत उपाई कीजे विशेस लाभ होगा लॉंग के प्रयोग से जीवन के कष्ट मिठते हैं और मा भागुती के गृपा बरस्ती है जीवन की जो समस्याइं हैं जो परेशानिया है वो दूर हो जाती है लॉंग का ये अध्भुत प्रयोग आपकी जीवन से सभी कष् लॉंग को रखे रहने दें बाद में जब आप बिसरजन करेंगे और ये आपका दीपक बुझेगा तो इस लॉंग को निकाल कर धन के स्थान पर रख दें इतना पशावर्शे के किस संभाल नहीं पाऊगे दोस्तों अगर आपके घर में किशी को नजर लग जाती है बहु इस लॉंग को उसके सर से जारा बार नीचे से उपर सर से पाव तक घुमाएए और ले जाकर किशी तिराही पर जाकर फेंक दीजे सत्रुनाश शांत नजर दोस्तों टोने ठोटके नहीं होंगे और अगर आपके घर में निकवेटी जादा है यानि कि बहुत जादा गलत उ लंगा जल डालके पूरे घर में शिड़काव करें बाद में जल को पौधे में डाल दें और ये दो लॉंग को आप कहीं बाहर फेंक दें घर से तो आपके घर से निकवेटी दोर हो जाएगी तो इस प्रकार से लॉंग का अद्वत उपाई जरूर करें